सब्सक्राइब करें शर्मासॉफ चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटर्श वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो गाइज अजकता मैं सौगत आप सभी की नेशने वीडियों पर आया हम बात करने वाले हैं सबसे पहले हम बात काते हैं यह भी कंपनी है सबसे परदें आप अगर आपका वही से अपना है उपको वीवो कहीं है अगर आपका कशना वो आपका फोन इत्स अपनय और रेसे राप हो है तो आप्चानाउलोजी अगर आपका ר्ड़े करा अबर आपने फोन स्टार्ट करा है वगारा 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 जो भी डिटेल्स है कब एक्सपायर होनी है वह सारी डिटेल्स जहां भी जिस भी केर में आप जाएगी उनके पास आज़ेगी आपको बिल ले जाने की जुरुरत नहीं है मगर कहीं कंपने मैंने सुनी है कि वह मांगते है बिल अगर आपके बास सारी ओरिजिनल डिटेल्स है चलो बिल हम एक बात मानेते हैं दूपलिकेट्सी के लिए कि कोई और बंदा किसी और का फोन लेकर ना रहा हो कोई प्रोब्लम सोल माग रहा हो क्या उसको कैसी कंडिशन मे कहिते हैं कि उसके पास छब भी ठीक है दूसरी चीज की बात करें हम कई कंपने मांगते हैं अगर बिल है के बंदे का क्या काम चलो बोक्स भी हम कहते हैं चलो बोक्स है उसके बास और बिल दौनों चीजे हैं फिर मांगते है कि अगर आपके पास तो जो मोबाइल buck had a userand तो आपका एक मंद हो गया है, आपके फोन में कोई प्रोल्म है, यह मैं सारी चीज़े जो बता रहा हूँ, यह रियाल्टी है, यह फेक नहीं है, यह हो चुकी है, मेरे साथ या किसी पहचान में, ऐसी चीज़े, तो मैं बताता हूँ, सबसे पहले, एक कंपनी है, मैं उसका न इसे फोन में प्रोल्म है, तो उसका डियो बनाके देते, ताकि मैं यह फोन का रिफर्ण आजा है, मेरे पास यह फोन में पर चेंज हो के आजे, मोशली चांस होते है रिफर्ण आजे, तो उन्हें ने का, ओके यहां से बंदे हैं, मगर हमाँ पास अभी पेपर अविलेबल नहीं है, जो डियो बनाते हैं, वो पेपर अविलेबल नहीं है, और बाकी आप दूसरे सर्वी सेंटर, जो उसी ओर्थराइज सर्वी सेंटर है, वहाँ दूसरी शेहर में एक और ओर्थराइज सर्वी सेंटर है, उसी कंपनी का, वहाँ चले जाए, तो वहाँ हम गए, उन बोक्स का हलका साइट का फटा हुआ था हलका सा बिल्कुल मतलब माइनर सा स्क्रैस हाउस पे और वो उनन गया दिया कि भई सर यह रिप्लेस नहीं हो सकता इसका रिफर्ण नहीं हो सकता क्योंकि यह बोक्स डेमेज़ है मतलब अगर आप सौन लिजए अगर आपने एक शोप से पर्चेस किया उसका ढ़लाका गिसने रखाए वो शबड़ न्यों कोफे हो ही इसने दे तो बोक्स का आपको मतलब ये बात मेरे को बोट गलत लगी कि ऐसी टर्मिन कंडिशन बनाई क्यों है क्योंकि जो बोक्स हो सकता है या आप एक कूरियर कंपनी से ही मंगा ले कोई फोन या बोक्स उसका डेमेज हो जाता है कहीं बार या बेसिक सी आप बात देखते हैं अगर कि अगर आप किसी शोप से भी लेते तो कहीं बार भाएप कोई बोक्स कहीं से साइप से फटा होता है और वह होता है थोटकर में दिक्कद नहीं हाते ही कहीं कंपनीज मतलब यह बात सोच एंशे एसे हिए कि अगर आपके फोन पे स्क्राच वगरा हो चलो वह बात अलग है तो यह चाहिऊ आपका यह फोन डैमेज है तो हम रिपेर नहीं सकते हैं जो सिंपल सी पाता है अगर फोन डैमेज होगा है तो रिपेर करें चाहिए स्क्राच और यह पुछ भी स्क्राच आप बोक्स वाली बात मुझे समझ नहीं अगर आपने देखा है कि पीछे से वैसा हो ह उस पर सदार करना क्या है यह फाल्तु की टर्मन खंडिशन नहीं है, यह हटा है यह पियु पर प्राइल परचेस करने से पहले है तो यह यह तर्मन कंडिशन या तो कहीं लिख के दे हमें या कहीं हमको बताए कि यह टर्मेंट कंडिशन है परचेस करने से पहले क्योंकि अगर लोगों को यह चीद पता चलेगी तभी तो लोग आगे बढ़ेगे अगर आपको अभी तक यह चीद नहीं पता थी तो यह जानके आपको बहुत ज्यादा है नहीं होगी ऐसी चीज और आपका बॉक्स अगंगा नेग्छे वी तो यह बात मानने की नहीं है अगर नहीं फता हो तो तो चलो मानने की बात है मुझा अगर घ्मेंगो तो नहीं हो वैसे भी अगर आपको यह देखना मेर ट्वीटर पोस्ट को गया इसकी कि क्या थी उस box में कमी और क्या कमी की वैसे उन्होंने बोला कि ये reject हो जएगा ये नहीं जाएगा ये जाएगा ही नहीं रिप्लेस करने के लिए और दूसरी जरी बात आपका फोन अगर रिपेर के लिए मांग रहा है तो क्या मतलब है अगर बंदे के पास बिल है और तुम् बॉक्स मांगने का मतलब क्या है अगर बॉक्स बी चलो मांग लिए ये रिपेर की बात करहो हम ये इससे पहले मैं रिफंड और रिप्लेस्मेंट की बात कर रहा है तो बॉक्स बी आपके पास यूजर मैनूल गाइड नहीं है इसके वाईसे आपका फोन रिपेर नहीं हो सकता पहले वो लेकर जाए यह जो आजकल टेकनोलोजी आ रही है उसका मतलब तो यह है कि आप नेट पर देखे आपको बते जलिए किसके नाम है क्या है किस-किस ने रूस किया क्या क्य नेकड़ होगा क्योंकि उनके बाद डिटेल्स ओटमेटरी सारी आ जाते है कि बंदा कौन है किसके नाम फोन था और कब एक्टिवेट हुआ है फोन बेसिकले आपको यह देखना है कि अगर हम बात करते कि चोरी-चोरी की बात कर रहे है तो बंदे के पास अगर बिल है और उसके नाम पर ही है तो क्या बात बनते है तो बोक्स टी बात बनती ही नहीं अगर आईडी प्रोफ दिखा रहा है और बता रहे है कि यह मेरा ही फोन है बोक्स का जो युजर मैन गईड़ है वो गुम हो गया तो रिपेर कर दे यह बात मुझे भी बोगी और बहुत बुरी ऐसी कोई प्रोब्लम हो तो मेरे को नीचे जरुरू बताया कमेंट सेक्शन में की और एक और बात है अगर आपका एक वीक अंदर फोन प्रोब्लम आ जोगी तो उसको रिप्लेस करना चेहन को अगर वो कहते है की रिप्लेस होगा तो एक मन तक जब रिप्लेस्मेंट और प्रोब्लम आने लगी है तो आने वाले टैम में क्या होगा तो यह सोचने की बात है इस पर भी एक एक एक्शन लेने के कंपनियों को अगर आपको यह बात सही लगी और अच्छी लगी तो नीचे ज़रू बढ़ाए कि आपके साथ कभी कुछ ऐसा हुआ है और लाइक करे यह बात सही लगी और अच्छी लगी और अगर इसके बार में कुछ और जानना चाहते है या मेरे को बताना चाहते कि आ सथ क्या इंसिडेंट हुआ है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मेरे को बताए कि अगर आपके साथ कोई इंसिडेंट ऐसा कुछ हुआ है तो आज के वो को पता चले कि क्या है कम्पनियों की टर्मेंट करनेशन अगर आप एक फोन पचेज कर रहे तो क्या कि आपको ध्यान में रखने पड़ेगी बाइ